आज आज मैं जो वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ वो बैसिकली है क्या तो मैं अपने स्टुडेंट्स लोगों के लिए एक मैसेज लेके आया हूँ कि आपको अकाउंट सब्जेक्ट वेल स्टेंडर बोर्ड स्वाई जैसी महारास का बोर्ड का किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है पेपर पैटर्न क्या रहेगा उसको किस तरीके से आपको पेपर को सॉल कर रहा है कितना टाइम कुनसे कॉश्चन को देना है यह मेरे पूरे वीडियो में रहेगा और कुनसे कुनसे चप्टरस पंड़ने हैं कुनसे चप्टरस आप अगर ऑप्शन में भी छोड़ दिया तो भी आपको चलेगा चलो एक बार फहले हम लोग सीलेबस की तरफ थोड़ा सा दयाद देंते हैं जरा आप फोकस कीजिए यहां पे हमको सीलेबस में कुनसे कुनसे चप्टरस है फ्रेंट्स पाट्रशी फाइनल अकाउंट है फिर नॉट फॉर प्रॉफिट कंसल है मतलब एन्पी ओ है तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बोलूँगा यह जो दो चप्टरस है इसको आप साथ में ही पढ़ो क्यों साथ में पढ़ोगे आप क्योंकि क्या है यह लगभग सेम ही है बराबर बैलेंच रिट बनाना पड़ेगा इसके लिए मैं बोल रहा हूँ आपको कि यह दो चप्टरस को साथ में प्रैक्टिस करना फिर सिंगल एंट्री सिंगल एंट्री एकदम इजी चप्टर है यह आपको अच्छे से आता ही होएगा इसका फुल को प्रैक्टिस करो बिल्स ओफ एक्षेंज फुल अग जनल एंट्री से जनल एंट्री से को एकदम ध्यान से लोजिकली और अच्छे से पढ़के लेलो बराबर याद कर लो उसको बराबर और नहीं नहीं करते करते आपके एक्जाम में बिल्स ओफ एक्षेंज में एक दस मक्का सम तो आई बराबर और आप नीचे की तरफ हम लोग आ पाटनर्शिप का दिख रहा है क्या दिख रहा है क्या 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 बढ़मीशन रिटायर्मेंटरं ऐस्द इये टीन चैप्टर साथके बहुत सिर्पोर्त है क्यूं क्यूंकि ये तिन में से एक चैप्टर तो पक्का पक्का आने वाला है और question number 3 में आएगा ये बराबर और अपना 8th chapter कुन सा है dissolution of partnership fund ये भी पूरा का पूरा 10 marks का आने वाला है in short मैं ऐसे गोलूँगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये जो lesson है ये आपके exam के लिए बहुत काम के है क्यों क्यों कि आपको 20 marks देंगे बराबर अब चलो अब 9th lesson के है हमारा company account part 1 है और 10th है company account part 2 ये था accounting for share ये है accounting for debentures और last है हमारा theory chapter analysis of financial statement ये अगर हम लोग नहीं भी करेंगे मतलब option में भी छोड़ देंगे तो एक बार हमारा मतलब को ज़्यादा नुकसान नहीं होएगा objectives हमको पढ़ लेना है मतलब इसका basic भी अगर कर लिया practical sums पे नहीं डैन दिया ये दो chapter के तो भी आपका काम बन जाएगा अब फ्रेंग्स अब analysis of financial statement full of theory chapter ये आपको पूरा रटा मारना पड़ेगा मतलब questionances याद करने पड़ेंगे क्यों आप मतलब अपना risk लेते हो अपको क्या हो गया है वो अपना उसका आदक पड़िया है तो मैं आपको यही सला दूंगा कि आप कुंसा जप्टर करो friends dissolution of partnership चल जरा अब हम हमारे paper pattern की और आते है paper pattern में question number one क्या है हमारा attempt any three बराबर इसमें से आपको कुंसे कुंसे answer question का जवाब देना है तो answer in one sentence में बोलोंगा आप solve ही मत करो भाई मत करो क्यों क्योंकि बहुत मुश्किल है यहां पे पूरे marks मिलना आप क्या करो answer in one word और true or false में देखो जो ज़्यादा अच्छे से आ रहा है उसको आप solve करो और fill in the blanks with option और यह specimen तो पूरा तुमको आई ही जाएगा यहां पे option है तो यह तुमारा गलत होने का chance नहीं आता है but confusion मत करना create exam में चलो friends आप question number two कुन सा है हमारा single entry और theory question जैसे हम लोग ने पहले ही ताई किया था क्या तहीं किया था friends कि हम लोग क्या करेंगे single entry को solve करेंगे हम लोग theory नहीं लिखने जाएंगे तो चलो अब आगले आगे क्या ही है question number three question number three में आपको admission retirement question number three A आएगा question number three B में भी admission retirement मतलब यह तीनों में से कोई भी एक आएगा for example question number A में retirement आया तो हो सकता है question number B में आपको admission भी आसकते है बराबर यह सही वाइसर वर्सा कोई भी दोजन आसकते है बराबर पर यह और है यह भी 10 marks का bills of exchange यह क्या है आपका compulsory topic है इसको आपको solve करना ही करना है तो यह chapter को आपको exam में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है यह आपको करके ही जाना है question number five हमने पहले ही ताई किया था हम लोग कुन सा chapter करेंगे dissolution तो मैं आपको सला दूंगा आप dissolution को ही एक्जाम में solve करना यह भी आपको 10 marks का आएगा NPO NPO और final accounts तो हमारा जर्ड है बराबर हमारे basic से और हमने गए साल भी final account सिखा था तो यह दो chapter हमारे होई जाएंगे और यह दोनों भी क्या है हमारे compulsory चलो फ्रेंट्स वापीस से यहां पर देखिए मैंने यहां पर minutes भी लिखे आपको जब paper solve करेंगे तो आप जब objectives आएगा तो objectives आपको 15 minutes में पूरा का पूरा complete कर देना है आपका 80 marks का paper रहेगा आपको 3 hearts मिलने वाला है बराबर मतलब 180 minutes मिलने वाले है अब 15 minutes में आप objective solve कर लीजिए फिर अगले 15 minutes में आप single entry को भी solve कर दीजिए बराबर फिर 20 minutes आप यह जो admission retirement में time जाता है इसके लिए हम इसको कितना minute लगाएंगे 30 minutes और यह जो dissolution वाला है इसके लिए आप लेना 25 minutes friends और एक बात अब यह जो NPO है NPO को भी पूरा 30 minutes देना final accounts को भी पूरा का पूरा 30 minutes देना और उसके बाद में friends आपके पास में remaining 15 minutes रह जाते हैं तो इसमें क्या करो आप अपने paper को अच्छी तरीके से चेक करो बराबर कोई objectives रह गया है किसको याद करना है याद कर लो कोई total total बाकी है कुछ और तुमको कुछ लग खलास कर सकते हो बाट ये कब खलास होएगा आपका paper जब आपका क्या रहेगा एकदम जबरदस्त practice रहेगा accounts में तो ही ये possible है friends नहीं तो बहुत मुश्किल है तो आपको रोज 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 अच्छे अच्छे से बहुत जादा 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 practice करनी है friends बराबर final accounts NPO दोनों स सब साथ में ही करते रहो रोज रोज इनका practice करो friends रोज एक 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 सम को solve करो मतलब दो chapters को सुबह करो दो chapters को दुफेर में करो दो chapters को रात में करो देखो आपका accounts बहुत अच्छा और बहुत strong हो जाएगा बराबर अब friends time आ चुका है जब आपको क्या करना है बहुत जब time निकालो बट ऐसा नहीं कि भाई new year आया हम 3-4 दिन तो उसमें चले गए यह सब मत करना सब अगले साल आने वाला है अगले साल आप double enjoyment करना ठीके so friends focus करो studies पे पुरा ध्यान दो December भी बहुत दिन निकल चुके है अभी friends बहुत जादा ध्यान देना है आपको so thank you friends for watching my video and giving your valuable and precious times for watching my video please friends subscribe my channel like my video and share more and more my videos thank you very much आप चैहिन चैहिन तो इसको फोकस कर आप पर बैठन तो टाइम पेश नीचे नीचे कर दो कुआ हों है